बेगम हज़रत महल 1820 से 7 अप्रैल अठारह सौ उनासी जो अवध अवध की बेगम के नाम से भी प्रसिद्ध थीं, अवध के नवाब वाजिद अली शाह की दूसरी पत्नी थीं। अंग्रेजों द्वारा कलकत्ते में अपने शौहर के निर्वासन के बाद उन्होंने लखनऊ पर कब्जा कर लिया और अपनी अवध रियासत की हुकूमत को बरकरार रखा। अंग्रेजों के कब्जे से अपनी रियासत बचाने के लिए उन्होंने अपने बेटे नवाबजादे बिरजिस को अवध के वली शासक नियुक्त करने की कोशिश की थी, मगर उनका शासन जल्द ही खत्म होने की वजह से उनकी यह कोशिश असफल रह गई। उन्होंने एक हज़ार आठ सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के दौरान ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ विद्रोह किया। अंततः उन्होंने नेपाल में शरण मिली जहां उनकी मृत्यु एक हज़ार आठ सौ उनासी में हुई थी। बेगम हज़रत महल का नाम मोहम्मदी खानुम था और उनका जन्म फैज़ाबाद, अवध में हुआ था। वह पेशे से एक तवायफ थी और अपने माता पिता द्वारा बेचे जाने के बाद ख्वासीन के रूप में शाही हरम में ले लिया गया था। तब उन्हें शाही अधिकारियों के पास बेचा गया था और बाद में वे परी के तौर पर पदोन्नत हुई और उन्हें महक परी के नाम से जाना जाता था। अवध के नवाब की शाही रखैल के तौर पर स्वीकार की जाने पर उन्हें बेगम का खिताब हासिल हुआ और उनके बेटे बिरजिस के जन्म के बाद उन्हें हज़रत महल का खिताब दिया गया था। वे आखिरी ताजदर अवध वाजिद अली शाह की छोटी पत्नी थीं। एक हज़ार आठ सौ छप्पन में अंग्रेजों ने अवध पर कब्जा कर लिया था और वाजिद अली शाह को कलकत्ते में निर्वासित कर दिया गया था। कलकत्ते में उनके पति निर्वासित होने के बाद बेगम हज़रत महल ने अवध रियासत के राजकीय मामलों को संभाला। आज़ादी के पहले युद्ध के दौरान एक हज़ार आठ सौ सत्तावन से एक हज़ार आठ सौ अट्ठावन तक राजा जयलाल सिंह की अगुवाई में बेगम हज़रत महल के हामियों ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ बगावत की। बाद में उन्होंने लखनऊ पर फिर से कब्जा कर लिया और उन्होंने अपने बेटे बिरजिस को अवध के वली शासक घोषित कर दिया। बेगम हज़रत महल की प्रमुख शिकायतों में से एक यह थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने सड़कें बनाने के लिए मंदिरों और मस्जिदों को आकस्मिक रूप से ध्वस्त किया था। विद्रोह के अंतिम दिनों में जारी की गई एक घोषणा में उन्होंने अंग्रेज सरकार द्वारा धार्मिक आज़ादी की अनुमति देने के दावे का मजाक उड़ाया, सुअरों को खाने और शराब पीने, सुअरों की चर्बी से बने सुगंधित कारतूस काटने और मिठाई के साथ सड़कों को बनाने के बहाने मंदिरों और मस्जिदों को ध्वंसित करना, चर्च बनाने के लिए, ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए सड़कों में पादरी भेजने के लिए, अंग्रेजी संस्थान स्थापित करने के लिए हिंदू और मुसलमान पूजा स्थलों को नष्ट करने के लिए और अंग्रेजी विज्ञान सीखने के लिए लोगों को मासिक अनुदान का भुगतान करने के काम, हिंदुओं और मुसलमानों की पूजा के स्थान नष्ट करना कहा कि धार्मिक स्वतंत्रता है।
इन सबके साथ लोग कैसे मान सकते हैं कि धर्म में हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा? जब अंग्रेजों के आदेश के तहत सेना ने लखनऊ और ओध के अधिकांश इलाके को कब्जा कर लिया तो हजरत महल को पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। हजरत महल नाना साहेब के साथ मिलकर काम करते थे, लेकिन बाद में शाहजहांपुर पर हमले के बाद वह फैजाबाद के मौलवी से मिले। लखनऊ में एक हज़ार आठ सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया था। अपने नाबालिग पुत्र बिरजिस को गद्दी पर बिठाकर उन्होंने अंग्रेजी सेना का स्वयं मुकाबला किया। उनमें संगठन की अभूतपूर्व क्षमता थी और इसी कारण अवध के जमींदार, किसान और सैनिक उनके नेतृत्व में आगे बढ़ते रहे। आलमबाग की लड़ाई के दौरान अपने जांबाज सिपाहियों की उन्होंने भरपूर हौसला अफजाई की और हाथी पर सवार होकर अपने सैनिकों के साथ दिन रात युद्ध करती रहीं। लखनऊ में पराजय के बाद वह अवध के देहातों में चली गईं और वहां भी क्रांति की चिंगारी सुलगाई। बेगम हजरत महल और रानी लक्ष्मीबाई के सैनिक दल में तमाम महिलाएं शामिल थीं। लखनऊ में बेगम हजरत महल की महिला सैनिक दल का नेतृत्व रहीमी के हाथों में था, जिसने फौजी भेष अपनाकर तमाम महिलाओं को तोप और बंदूक चलाना सिखाया। रहीमी की अगुवाई में इन महिलाओं ने अंग्रेजों से जमकर लोहा लिया। लखनऊ की तवायफ हैदरीबाई के यहाँ तमाम अंग्रेज अफसर आते थे और कई बार क्रांतिकारियों के खिलाफ योजनाओं पर बात किया करते थे। हैदरीबाई ने पेशे से परे अपनी देशभक्ति का परिचय देते हुए इन महत्वपूर्ण सूचनाओं को क्रांतिकारियों तक पहुंचाया और बाद में वह भी रहीमी के सैनिक दल में शामिल हो गई। आखिरकार उन्हें नेपाल जाना पड़ा, जहां उन्हें पहले राणा के प्रधानमंत्री जंग बहादुर ने शरण से इनकार कर दिया था, लेकिन बाद में उन्हें रहने की इजाज़त दी गई थी। एक हज़ार आठ सौ उनासी में उनकी मृत्यु हो गई और उन्हें काठमांडू के जामा मस्जिद के मैदानों में एक अज्ञात कब्र में दफनाया गया। ग्यारह उनकी मृत्यु के बाद रानी विक्टोरिया एक हज़ार आठ सौ सत्तासी की जयंती के अवसर पर ब्रिटिश सरकार ने बिरजिस को माफ कर दिया और उन्हें घर लौटने की इजाज़त दे दी। बेगम हजरत महल का मकबरा जामा मस्जिद घंटाघर के पास काठमांडू के मध्य भाग में स्थित है। प्रसिद्ध दरबार मार्ग से ज्यादा दूर नहीं है। इसकी देखभाल जामा मस्जिद केंद्रीय समिति ने की है। 15 अगस्त उन्नीस सौ बासठ को महल को महान विद्रोह में उनकी भूमिका के लिए लखनऊ के हजरतगंज के पुराने विक्टोरिया पार्क में सम्मानित किया गया था। पार्क के नामकरण के साथ एक संगमरमर स्मारक का निर्माण किया गया था, जिसमें अवध शाही परिवार के शस्त्रों के कोट को लेकर चार गोल पीतल के टुकड़े वाले संगमरमर के टैबलेट शामिल थे। पार्क का उपयोग रामशिला दशहरा के दौरान, साथ ही लखनऊ महोत्सव लखनऊ प्रदर्शनी के दौरान किया जाता है। 10 मई उन्नीस सौ चौरासी को भारत सरकार ने महल के सम्मान में एक स्मारक डाक टिकट जारी किया।